तो दोस्तों एक और नई वीडियो में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में आप लोगों को कंट्रोल सेंटर के एक बग के बारे में बताने वाला हूं। साथ ही साथ बताऊंगा कि आप उस बग को कैसे फिक्स कर सकते हैं। जैसे कि आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हैं कि यह कंट्रोल सेंटर में देख सकते हैं कितना बड़ा बग है और यह काफ़ी ढेर सारी डिवाइसेस में बग देखने को मिला है। तो आज की इस वीडियो में आप लोगों को बताऊँगा कि आप इस बग को फिक्स करके अपने कंट्रोल सेंटर को कैसे इस तरह से बना सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखेगा। मैं गारंटी लेता हूँ कि आपका जो कंट्रोल सेंटर का बग है वो फिक्स हो जाएगा। तो सिंपली आप लोगों को सेटिंग में जाना है, अबाउट फ़ोन में जाना है। यहाँ पर आप लोगों को मी वाई वर्जन पर लगभग 10 से 15 बार तक टैप करके अपने डेवलपर ऑप्शन को इनेबल कर देना है। जी हाँ दोस्तों, उसके बाद में आप लोगों को जाना है एडिशनल सेटिंग में, वहाँ पर जाना है डेवलपर ऑप्शन में। यहाँ पर जाने के बाद में आप लोगों को एक ऑप्शन पर आप लोग देख सकते हैं, इसका जो नाम है वो है स्मॉलेस्ट विज। तो इसे आप लोगों को क्या करना है, 392 देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर आप लोगों को क्या करना है, 360 इसे कर देना है और ओके कर देना है। जी हाँ दोस्तों, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं कि मैंने इसे ओके कर दिया, आप लोग देख सकते हैं। उसके बाद में आप लोगों को क्या करना है, सिंपली आप लोगों को बैक कर देना है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं जैसे कि ये थोड़ा जो है सेटअप हो रहा है। बैक करने के बाद में आप लोगों को फिर से जो है सेटिंग ऐप ओपन करना है। उसके बाद में उसके बाद में आप लोगों को डिस्प्ले में जाना है। जी हाँ दोस्तों, डिस्प्ले में जाने के बाद में आप लोगों को यहाँ पर control center and notification set में जाने के बाद में अपना जो कंट्रोल सेंटर है उसे एक बार ऑफ करके ऑन कर देना। जी हाँ दोस्तों, उसके बाद में आपका जो ये प्रॉब्लम है ये हंड्रेड परसेंट फिक्स हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, आप लोग ट्राई करिए, आपका जो कंट्रोल सेंटर का बग है वो हंड्रेड वन परसेंट फिक्स हो जाएगा। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि यह वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर यह वीडियो आप लोगों को पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।